Hello, good evening. चलो, अनंत लंबाई के वृत्ताकार धारावाही चालक तार के कारण चुंबकीय क्षेत्र ज्ञात करना है, ठीक है। ये जो है Ampere's circuital law का एप्लीकेशन है hindi में, ठीक है। अब यहाँ पर है कि मान लो कि कोई अनंत लंबाई का एक चालक तार ले लिए हम वृत्ताकार, जिसकी त्रिज्या कितनी है, ए है, ठीक है, त्रिज्या ए है, और इससे आई धारा प्रवाहित हो रही है, ठीक है। अब ये अनंत लंबाई का है। अब इसमें क्या होगा कि अगर हम इसमें निकालेंगे कि एक बार अगर पी पॉइंट बाहर हो तार के, फिर इसके सतह पर हो, फिर इसके अंदर हो, तो क्या होगा मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है। तो यहाँ पर है केस वन में कि जब पी वन तार के बाहर स्थित हुई तो Ampere's circuital law से क्या हो जाएगा, अगर मान लो ये बाहर है, इसका मतलब है कि आर स्मॉल are है ग्रेटर देन ए है ना, त्रिज्या से बड़ा होगा, तो यहाँ पर होगा line integral of B D L equals to mu naught R. तो चूँकि दोनों का एंगल जो होगा वो क्या हो जाएगा जीरो, तो कॉस जीरो वन होता है, इसलिए इतना हो जाएगा। अब फिर यहाँ पर बी कांस्टेंट तो डी एल है, डी एल का हो जाएगा टू पाई आर, तो टू पाई आर, तो mu naught equals to B equals to कितना हो जाएगा mu naught I by two pi R, ये आ गया आपको अगर आउटसाइड में, तार के आउटसाइड में, ठीक है। अब है केस कि अगर मान लो कि वो सतह पर हो पी बिंदु, तो क्या हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा उसके रेडियस के ए के, तो समीकरण एक में ही आर के जगह पर क्या लिख देंगे, ए लिख देंगे, बस आ गया। तो B equals to mu naught I by two pi A आ गया। अब है केस थ्री में कि जब पी टू बिंदु तार के अंदर स्थित हो, ठीक है, तार के अंदर है, तार के अंदर अगर मान लो कि कोई बिंदु स्थित है पी टू, अब इसमें दो तरह की बात होगी कि धारा केवल तार के ऊपरी सतह से अगर प्रवाहित हो रहा है तो अंदर नहीं होगा प्रवाहित, इसका मतलब आई जीरो, तो अंदर में मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। लेकिन अगर दूसरा केस ये आएगा कि अगर धारा जो है पूरे तार से अगर प्रवाहित हो तो आर लेस देन ए है, तो अब आर रेडियस का जो वायर हुआ उसके टोटल माने सरफेस एरिया से कितना पास करेगा करंट, तो पहले हम I dash निकालेंगे अगर उससे पास करना है, मान लो आर त्रिज्या वाले तार से, तो क्या करेंगे, प्रति एकांक क्षेत्रफल से कितना पास कर रहा है, तब टोटल पास कर रहा है आई, तो आई अब बटे उसका जो क्षेत्रफल होगा पाई ए स्क्वायर, अब कितना से पास करेगा तो उसमें हम पाई आर स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो पाई से पाई कैंसिल, यहाँ बच गया I R square by A square, ठीक है। अब Ampere's circuital law लेंगे, तो line integral of B D L equals to mu naught I dash, ठीक है, mu naught I dash R cos, फिर यहाँ पर कॉस थीटा हो जाएगा, B D L cos theta, तो कॉस जीरो डिग्री वन, और म्यू नॉट I dash का value I R square by A square आया, ठीक है। तो ये आ गया, तो B D L Mu naught I R square by A square, ठीक है। ये आ गया B into two pi R equals to mu naught I R square A square, ठीक है। तो फिर बी इक्वल्स टू इसको ले आओ इधर टू पाई are को, तो एक स्क्वायर से एक बार कट जाएगा, बचा क्या mu naught by two pi I R by A square. यही है आज का ये एप्लीकेशन हुआ। फिर और आगे हम लोग पढ़ेंगे सोलेनॉइड, टोरॉइड, ठीक है। Okay, thank you.